महाराष्ट्र की उपराजधानी नागपुर में संतरा उत्पादक क्षेत्र के रूप में जाना जाता है, लेकिन देश को बांटने वाले लोग भी नागपुर के ही हैं। इसका जिक्र करना अफसोसजनक है। अब समय आ गया है कि देश की एकता और अखंडता को बांटने वाली ताकतों को उनकी असली जगह दिखाई जाए। यह बात दिल्ली विधानसभा की उपाध्यक्ष और आम आदमी पार्टी की नेता राखी बिरलानी ने कही। वह नागपुर के बेजान बाग मैदान में आयोजित एक भव्य सार्वजनिक बैठक में बोल रही थी। इस दौरान व्यासपीठ पर आपके महाराष्ट्र सह प्रभारी गोपाल इटालिया, प्रदेश संगठन मंत्री भूषण ढाकुलकर, शहर अध्यक्ष अजिंक्य कलम्बे, अजीत फटके, सीमा गुप्ते, मनीष मोदक, धनंजय शिंदे, संदीप देसाई, शाहिद जाफरी, रोशन डोंगरे, शैलेश गजभिये, ऋषभ वानखेड़े, नरेश महाजन, प्रदीप पवनीकर, सुषमा कामले आदि उपस्थित थे। अपने भाषण में बिरलानी ने कहा कि गोपाल इटालिया के नेतृत्व में महाराष्ट्र में पार्टी का काम जोर शोर से चल रहा है। नागपुर में बैठक करने के बाद यह बात देश तोड़ने वालों के हैरी पॉटर तक जरूर पहुंचेगी कि आपको अब महाराष्ट्र में भी बढ़ती प्रतिक्रिया मिल रही है। देश को तोड़ने के साथ साथ जुल्म करना भी ऐसे दलों की कार्यप्रणाली है। पार्टियां सुरक्षा व्यवस्था, जांच व्यवस्था का दुरुपयोग कर ईमानदार कार्यकर्ताओं की आवाज दबाने की साजिश रची जा रही है। वे हमें बताना चाहते हैं कि उन्हें देश को बांटना जारी रखना चाहिए। बिरलानी ने कहा कि हम आम आदमी पार्टी की झाड़ू के सहारे देश को जोड़ने का काम करते रहेंगे। कोई भी नेता या राजनीतिक दल राजनीति में बदलाव नहीं ला सकता, यह बदलाव आम नागरिक ही ला सकते हैं। कोई भी नेता या राजनीतिक दल राजनीति में बदलाव नहीं ला सकता, यह बदलाव आम नागरिक ही ला सकते हैं। नागरिकों को जातिवाद की राजनीति को किनारे रखकर ऐसी पार्टियों से लड़ना चाहिए। आज़ादी का अमृत महोत्सव मनाया जा रहा है, तब भी बेरोजगारी, गरीबी, शहीदों की उपेक्षा, बुनियादी सुविधाओं की कमी, शिक्षा की कमी, स्वास्थ्य सुविधाओं की कमी, भ्रष्टाचार जारी है। राखी बिरलानी ने सख्त राय व्यक्त करते हुए कहा कि ऐसे दलों को सत्ता सौंपने से किसी को कोई फायदा नहीं होगा, बल्कि इससे समाज का पतन ही होगा। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहर के साथ क्षितिजा देशमुख, BCN news nagpur.